हमारी मेन केरिक्टर जुलिया डेविड के प्यार में पढ़ती है डेविड के वाइफ जुलिया का लाइफ बरबात करना चाहती है क्योंकि वो अभी भी डेविड से प्यार करती है हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मुवी अनफर्गडेबल 2017 की एक ठ्रिलर होलिवड मुवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहते है अगर आप कोई वीडियो अचा लगता है तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट भी कर दीजे जैसे जानों को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें जूलिया पुलीस स्टेशन में दिखाई जाती है पुलीस ओफिसरों से कहते है तीन साल पहले तुमारे हजबन ने तुमें बहुत मारा था इस वज़े से उसे सजा भी हुई थी उसके खिलाव एक restraining order था थोड़े दिनों पहले वो खतम हो गया और फिर तुम दोनों फिर से एक दूसरे से मिलने लग गए उसने तुमें इतनी दकलिव दी थी तो फिर क्यों तुम उसके साथ रहती थी जुलिया का घर पर उसके एक सजबन की बॉड़ी मिली है पुलिस को लगता है कि जुलिया नहीं उसका murder किया है पुलिस कह रहे थे हैं कि जुलिया अभे भी उससे बात करती है और जुलियो को इसके बारे में कोई भी idea नहीं है उन्हें समझाने की कोशिश करती है कि उसे setup किया गया है इसके बाद movie एक flashback में start होती है जुलिया अभ अपना job छोड़ कर अपने फियांसे के साथ रहने के लिए एक नए शहर में जाने वाली है यहाँ बर उसके एक base friend है इसका नाम में Ellie जुलिया बहुती नर्वस थी Ellie उसे कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम्हारे last marriage के तरह थोड़ा भी नहीं होगा तुम्हें अब life में जो भी खुश्या मिल रही है यह सब तुम डिजर्व करते हो जुलिया का ex husband यह बहुती अब्यूसी हो था उसे मारा करता था इसे के वारे में उसकी friend यह खेह रही थी इसके बाद हम जुलिया और डेविड को बेड में देख सकते हैं दुनों इक दूसरे के साथ intimate हो रहे थे जुलिया कहती है हमें जल्दी से ready होना पड़ेगा आज तुमारी बेटी भी घर पर आने वाली है डेविड की एक्च्वर में previous में शादी हो कही थी उसे एक बच्ची भी है उसने अपनी वाइफ को डिवास दे दिया है डेविड की वाइफ का नाम टेसा है जो हमारी और एक main character है नेक सिन में डेसा अपनी बेटी के बाल बनाते हुए हम देख सकते है डेसा अपनी बेटी से गयती है अगर तुमने मुझे मिस किया तो डेडी को बता देना वो तुमें घर लेकर आएंगे इनकी बेटी का नाम लीली है एसा फिर लीली को डेविड के पास छोड़ देती है उसका जो भी रूटिन है ये सब सही से उसे समझा देती है जुलिया अभी अभी डेविड के साथ रहने के लिए आई है तो उसे वो गुड लग करती है रात में जब डेविड लीली को सुला रहा था तो उसके blanket change हो गए है उसका पुराना जो blanket था यही वो मांगती है नेक्स डे जुलिया को एक लिटर मिलता है उसके एक सस्वन का returning order अब expire हो चुका है यानि कि जुलिया के एक सस्वन को court order मिला था यो जुलिया के आसपास कहीं भी नहीं दिख सकता अब यह order expire हो चुका है जुलिया यह देखकर disturb हो जाती है अब वो लिली के साथ lunch करने ही वाली थी तब यह टेसा उसे विजिट करती है लिली के school का जो भी time devil है वो कहती है तो मैं facebook पर मिल जाएगा जुलिया कहती है मैं facebook पर नहीं हूँ टेसा उसे डेविड का account use करने के लिए कहती है यह दोनों बात कर रही थी तब लिली इनके पास आगे लिली जुलिया से जित करती है मदर को भी हमारे साथ lunch करने दो यह जब lunch कर रहे होते हैं तो लिली को जुलिया का खाना पसंद नहीं आता टेसा उसके लिए अलग कुछ बना कर देती है रात में उसे लोरी सुनाती है और अच्छे से सुला देती है अब टेसा यहाँ से जा रही थी तो जुलिया को कहती है कि थैंक्यू मुझे lunch करने देने के लिए जुलिया कहती है तुम जीस चीज से गुजर रही हो यह सब कुछ मैं समझ सकती हो तैसा कहती है तुमें कुछ भी समझ में नहीं आएगा वो जुलिया को हेट करती है रात में जुलिया को नीन नहीं आ रही थी जब वो living room में आई तो उसे लगा कि उसके खिड़के में कौन है वो डर गए थी अचानक से कोई दर्वाजा खोलने लग गया दर्वाजा खुला तो यह डिवीड ही था डिवीड ने नोटिस किया कि जुलिया बहुत ही डरी हुई है यह उसे पूछता है कि क्या हुआ जुलिया के दिक कोई भी प्रॉलम नहीं है आज जो भी हुआ यानि कि टेसा आई थी यह सब वो डिवीड को बताती है लिली को जुलिया का खाना पसंद नहीं आया था तो डिवीड कहता है कि उसे भी आदोत पढ़ने में जरा वक लगेगा सब कुछ ठीक हो जाएगा जुलिया का बचपन सही से नहीं था वो लिली को अच्छा बचपन देना चाहती है इसके लिए वो बहुत ट्राय करती है वो अच्छे से रूटीन में लग जाती है एक दिन वो इस सब से फ्रस्टेट हो गई थी अपने फ्रेंड को कौल लगाती है कहती है मुझे लगता है कि टेसा से मैं उसकी फैमिली चीन रही हूँ उसकी फ्रेंड कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुमारे आने से पहले ही उनकी फैमिली डूट गई थी इस सब सिच्वेशन का तुम ज़्यादा स्ट्रेस मतलो अपना करियर अपना जॉब ये भी तो चीज़े है जिन पर तुम फोकस कर सकती हो डिविड और जुलिया अब शादी करने वाले हैं तो जुलिया अच्छा सा वेडिंग ड्रेस देख रही थी जिस शौब में हो गई इसी शौब से टेसा भी अपना ड्रेस भाहि करती है ये एक छोटा सा टाउन है तो इस शौब के पर को भी जुलिया के बारे में पता है शादी की नियूस लिली को कैसी देनी है ये जुलिया और डेविड वंडर करते है डेविड केहता है कि लिली को तुमारी आदत होने दो उसके बाद हम उसे बता देंगे ये दोनों लिली का स्कूल में पफार्मस देखने के लिए आये हुए थे यहाँ पर टेसा भी थी है जब लिली को ये लेकर जाते हैं तो टेसा को बहुत ही बुरा रगता है नेक सिन में हम देखते हैं डेविड ने एक बीर की कमपणी डाली है इसकी इनौग्रेशन है एक्चुल में डेविड कुछ अलग जॉब करता था ये सब छोटकर अपना ड्रीम परश्यू करने के लिए इस टाउन में वो आया हुआ है वो बहुत ही खोश है कि उसके सब ड्रीम अब रियालिटी हो रहे हैं यहाँ पर टेसा भी स्पीश देती है उसे डेविड के आइडियास अच्छे नहीं लगे थे पर वो हमेशा डेविड पर ट्रस्स करती थी थोड़े टाइम बात डेविड और जूलिया डांस कर रहे थे टेसा यह देखकर बहुत ही जेलस होती है जूलिया का फोन उसके पास ही पड़ा था और इस फोन पर जूलिया की फ्रेंड का मैसेज आता है इस मैसेज में लिखा है कि तुम्हें बहुत ही अच्छा सा ट्रेस मिलेगा सिर्फ ढूनती रहना इससे टेसा को पता चल जाता है कि जूलिया और डिविड की अब शादी होने वाली है इस चीज से वो बहुत ही डिस्टब हो गे एक आदमी ने टेसा को पार्टी में अप्रोच किया जिसके साथ वो पार्की में जाकर इंटिमेट हो जाती है टेसा ने जूलिया का फोन चुरा लिया था वो जूलिया का पूरा फोन चेक कर दिया इसमें उसे पता चलता है जूलिया का एक सस्बंड था उसके खिलाब उसके पास एक रिस्टेंडिंग ओर्डर है अगले दिन वो डेविड के पास आए उसे कहती है कि तुम जुलिया से शादी करने वाले हो और तुम्हें उसके बार में पता ही क्या है क्या तुम्हें नहीं लगता यह सब जल्दी जल्दी हो रहा है डेविड कहता है कि ऐसा कोजवे नहीं है वो जुलिया को पूरी तरीके से जानता है और टेसा से उसे शादी करने के लिए परमीशन नहीं लेने वाला टेसा कहती है कि जुलिया हमारे बेटी का सही से खैल नहीं रख पाएगी उस दिन पुराना ब्लैंकेट उसे जुलिया ने दे दिया था इस वज़े से उसे रहा जा गई थी डेविड कहता है हम इस सब जिसों को फिगर आउट कर लेंगे कोई भी प्रॉलम नहीं है घर जाते वक टेसा ने जुलिया को जो फोन चुराय हुआ था ये डेविड के गाड़ी में वो फेक देती है ये नहीं किसी को शक भी ना जाए एक दिन टेसा अपने बेटी के बाल बना रही थी उसे पोछती है कि मैं और फादर जब एक साथ रहते थे क्या तुम्हें अच्छा लगता था लेली कहती है कि मुझे जादा कुछ याद नहीं है आज टेसा की मदर भी उसे मिलने के लिए आई हुई थी उसकी मदर उसे समझाने की कोशिश करती है कि तुम्हें भी किसे और से अब शादी कर लेनी चाहिए अच्छे से शादी करने के लिए तुम्हारे पास अब बहुत ही कम टाइम है ऐसा इसके लिए मान नहीं रही उसकी मदर कहती है मैंने तुम्हें बताया था डेविड के साथ तुम अच्छे से रहो मैं सिर्फ तुम्हें खुश देखना चाहती हो ऐसा डेविड और जुलिया के एक साथ फोटो देखकर बहुत रोती है जुलिया को एक अनानमेस नंबर से कॉल आना स्टार्ट हो गया है इसे वह बहुत डर रही है क्योंकि उसे लगता है कि उसके एक सजबन की कॉल से है इस कॉल पर कोई कुछ भी नहीं बोलता रात में हम देखते है कि टेसा जुलिया का फेक प्रोफाइल क्रेट करती है एक दिन जब जुलिया शावर ले रही थे उसके घर में कोई आया हुआ था वो जुलिया की रिंग डेविड की वाच चुरा कर वहाँ से चला गया जुलिया को लगा कि घर में कोई है तो बाहर देखने के लिए आई तो वहाँ फूल पड़े हुए थे नेक्स्ट मुमेंट में ही टेसा वहाँ पहुच गये जुलिया उस पर नाराज थी तो कहती है कि तुम हमेशा याँ क्यूँ आया करती हो ऐसा कहती है कि डेविड का मेल मेरे घर पर आ गया था यही दिने के लिए मैं आई हुई थे सब चीजे सिर्फ तुमारे बारे में नहीं होती है गुसा होकर वो भी वहाँ से चली गई जुलिया को जो फूल मिले थे इसे ट्रैक करने की वो कोशिश करती है पर anonymously उसे send किये गए थे रात में जुलिया को फिर से नीन नहीं आती वो वरी कर रही है कि उसका एक सजबन फिर से उसे ठून लेगा वो अपने फ्रेंड को call कर दिया उसकी फ्रेंड गयती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा तुमारा कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट नहीं है वो पूशती है कि डेविड को तुमने यह सब बताया जुलिया कहती है कि डेविड मुझे बहुत ही strong woman समझता है अगर उसे मेरे एक सजबन के बारे में पता चला तो मुझे वो weak समझ सकता है यह उसे नहीं चाहिए लेसा ने अब जुलिया के नाम से Facebook पर अकाउंट create कर दिया है इसी अकाउंट से जुलिया के एक सजबन को contact करती है उसे chatting करना start करती है जब जुलिया और टेसा एक दुसरे से फिर से मिलते है तो apologize करते है इन्होंने एक दुसरे से जुबी किया तो दोनों को बुरा लग रहा था तेसा कहती है कि चलो आज हम lunch करते है तेसा confess करती है मेरे और डिविड के बीच में जुबी हुआ यह सब मेरी ही गलती थी मैंने उस पर सिर्फ एक ही बार चीट किया था पर फिर भी उसे बहुत ही पुरा लगा जब वो तुमारे साथ होता है तो मुझे खुश लगता है हम दोनों जब एक साथ थे तो हमारी relationship बहुत ही physical थी हम कभी भी time या जगा नहीं देखते थे कही पर भी intimate हो जाते थे जैसा है जुली को जलाने के लिए कह रही थे इससे जुलीया बहुत ही डिस्टब हो गए निकसिन में हम देखते हैं एक event चल रहा था डिविड भी इस event में अपनी बियर शो कर रहा था जुलीया और लिली जब इस event में बहुँच है तो जुलीया को एक कॉल आया एक कॉल वो पिक अप करती है पर अचानक से उसके पास से लिली कायप हो गए उसे वो हर जगा ढूणने की कोशिश करती है पर उसे कही भी नहीं मिलती वो जल्दी से भाग कर डिविड की पास के यह दोनों से ढूणने लग गया एसा भी इस event में आई हुई थी तो फाइनली उसने लिली को ढूण लिया जुलीया ने लिली को गुम कर दिया तो इस पर वो बहुत ही नाराज थी डेविड भी जुलीया बार नाराज हो गया उससे पुछता है कि आज कल तुम्हारा चल क्या रहा है तुम अपनी रिंग क्यों नहीं पहन रही है जुलीया कहती है मैंने नाइट स्रैंड पर रखी थी पर अचानाक से वो गायब होगी वो घर में ही होगी तो उसे ढूंड रही हो टेसा ने डेविड को जुलिया को फूल मिले थे ये भी बताया था तो डेविड बुछता है तो ये फूल किसने दिये थे जुलिया कहती है उन फूलों को ट्रैक करने की मैंने कोशिश की पर मुझे किसी का भी पता नहीं मिला वो डेविड से यह थी है इस सब जीजे ठीक करने की में कोशिश करूँगी इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि टेसा लिली को हॉर्स राइटिंग की प्रैक्टिस करवा रही थी एक बड़ा सा हॉर्स लिली को राइड करने के लिए फोर्स कर रही थी जुलिया यहाँ बाद लिली को लेने के लिए आई लिली डर रही थी तो जुलिया उसे कहती है और तुम्हें नहीं राइड करना तो तुम मेरे साथ आ सकती हो कोई भी तुम्हें फोर्स नहीं करने वाला टेसा इस पर चीड़ गे और लिली को फोर्स कर रही थी जुलिया मानी नहीं और लिली को अपने साथ ले करके वो गाड़ी में लिली को समझाती है कि कवी भी लोगों को तुम पर पावर मत करने देना तुम्हें जो सही लगे यही तुम्हें करना चाहिए एसा ने डेविड को कहा था कि जब उसने लिली को ढूंडा तो एक अंजान आदमी के साथ थे जुलिया लिली से पूछती है कि वो आदमी कौन था लिली कहती है ऐसा कोई भी नहीं था एक दिन डेविड और जुलिया अपने कलीक के साथ डिनर कर रहे थे टेसा ने कहा था कि डेविड के साथ मेरी रिलेशन्शिप बहुत ही फिजिकल थी एबात जुलिया अपने माइंड से निकाल नहीं पाई है वो तुरण डेविड को लेकर बेडरूम में आती हैं उसके साथ इंटिमेट हो जाती है उसे डेविड के साथ उसी तरीके से वाइल्ड इंटिमसी चाहिए है अब नेक सिन में हम देखते हैं कि जब लीली फिस से टेसा के पास आई तो उस पर वो बहुत ही नारास थी वो कहती है तुमने मेरी बात नहीं माने एस पनिश्मेंट उसके सब बाल वो काट देती है जुलिया जब काम कर रही थी तभी उसके एकसर्जवन का उसे मेल आया इसमें उसने लिखा है कि मैं तुमने मिस कर रहा हूँ यह देखकर वो बहुत ही डर गए थोड़ी देर में टेसा लीली को छोड़ने के लिए आई जुलिया ने नोटिस किया टेसा के बाल कट चुके है और वो बहुत ही अफसेट है जुलिया टेसा को कहती है क्या तुमने उसे पनिश किया है तुम इस तरह से कुछ भी नहीं कर सकते मुझे पता है कि सिजुजेशन डिफिकल्ट है पर तुम इसे और भी हार्ड बना रही हो इनका जगडा चल रहा था तब देविड के नीचे से आने का आवाज आया टेसा ना टक करती है चिलाने लग जाती है कहती कि प्लीज मुझे मत मारो एक एकर वो अपने आप से सीडियों से नीचे गिरती है डेविड को लगता है इस जुलिया ने ही टेसा को पुश किया डेविड फिर टेसा को डॉक्टर की पास लेकर आया रात में वो जुलिया से बात करता है जुलिया उसे जो भी हुआ इस सब को सही से समझा रही थी डेविड उस पर विल्यू नहीं कर रहा था जुलिया कहती है उसने तुमें छोड़ दिया था तुम पर छीट किया था तुम उस पर क्यों विल्यू कर रहे हो डेविड कहता है तुम मैं और टेसा में जो भी दुश्मनी है ये तुम्हें भूल जानी पड़ेगी मैं अब तुम्हारे साथ हूँ और तुमसे शादी करना चाता हूँ बास में जुहा ये अब मैटर नहीं करता तेसा ने जो किया इससे जूलिया बहुत डर गई थी वो फिर अपने फ्रेंड को कॉल कर दिया उसकी फ्रेंड और वो मिलकर जुलिया की सब हिस्टरी निकालते है इस हिस्टरी से उन्हें पता चलता है डेसा जब छुटी थी तो उसने अपने फादर की घर को आग लगा दी थी डेसा की फादर उसे और उसकी मदर को चोड़ कर किसी और हाउस में रह रहे थे जुलिया की फ्रेंड उसे ये दिये ये सब बात तुमें डेविड को बतानी चाहिए इस शेहर से दुम दोनों चले जाओ ये बहुत ही डेंजरस हो सकता है जुलिया की फ्रेंड फिल चली गए जुलिया जब अकेली घर में थी तो अचानक से उसका एकस हस्बन वहाँ आ जाता है वो बहुत डर गी उसे कहती कि मेरा हस्बन कभी भी घर पर आ सकता है एकस हस्बन को लगा था कि जुलिया ने उसे इन्वाइट किया है पर वो सब चैटिंग ये टैसा कर रही थी एकस हस्बन कहता है कि उसके आने से पहली हम इंडिमेट हो जाएंगे जुलिया उसे पुष्ट करती है तो बहुत ही ज़दा चीट जाता है वह गयता है कि तुम ने ही तुम मुझे बुलाया था जुलिया को ये सब को समझ में नहीं आता बाद में वो फिगर आउट करती है कि टैसा ने ही उसे कॉल किया होगा एकसरजबन जुलिया को मिस करता था तो उसे हग कर लेता है उससे दूर जाने के लिए एक चाको से उस पर वो वार करती है एकसरजबन फिर से जुलिया को बहुत मारता है वो फिर इसी चाको से उसके पेर पर वार करकर जल्दी से वहाँ से भाग जाती है ये जो भी सब हो रहा था टैसा इस पर नजर ही रख रही थी वो फिर घर के अंदर आई वो एकसरजबन से कहती है तुमने इस सीचुईशन को हाथ से जाने दिया ये समझ जाता है कि उससे चैट करने वाली टैसा ही थी टैसा फिर चाको लेकर उसे मार डालती है इसके बाद मूवी का जो फर्स सेन था यानि कि पुलिस जुलिया को इंडरेगेट कर रहे है ये आता है पुलिस अब जुलिया पर ही शक करते है कि उसने अपने हस्बंड को मार डाला चाको पर जुलिया के फिंगर प्रिंट से फेस्बुक पर जुलिया के प्रोफाइल से टैसा उसके एकस हस्बंड से बात करती थी इससे प्रूव होता है कि जुल्या और उसका एक सस्बंड एक दूसरे की कॉन्टाइक में थे इस चैर्ट से ये भी पता चलता है जुल्या ने अपने एक सस्बंड को उसे मिलने के लिए बुलाए हुआ था जुल्या पुलीस को टेसा के बारे में बताती है कहती है कि मुझे फसाया जा रहा है जुलिया पर वो बिलिव नहीं करते इसके बाद डेविड पुलीस टेशन में जुलिया से मिलने के लिए कहता है जो भी हुआ हम इस सब से लड़ेंगे तुम कुछ भी वरी मत करो डेविड से फिर पुलीस बात करते है कहता है कि जुलिया अपने एक्स बॉइफरेंड के साथ भाग जाने वाली थी उसे वो कुछ चार्ट दिखाते है इस चार्ट से डेविड को बता जलता है कि जुलिया अपने बॉइफरेंड के साथ उसके सब कोई चीजे बेज़ कर भाग जाने वाली थी डेविड को इस पर भिलिव नहीं आता पुलिस से यह दा है यह बहुत ही अजीब सा सब कुछ लग रहा है जुलिया की खिलाव जो भी सबूत है कि कोई प्लांट कर सकता है इसी वज़े से पुलिस उसे जाने देते हैं रात में डेविड टेसा के पास आय हुआ था उसने वहाँ देखा कि टेसा गलोज जला रही है डेविड ने टेसा के पास जुलिया की रिंग भी नूटिस की उसे सब कुछ पता जल गया कि जुलिया जो कह रही थी यह सब कुछ सच था टेसा ने ही मर्डर किया है डेविड कहता है तुम्हें help की जरूरत है वो अब लीली को घर लेकर जाने वाला था तब ली टेसा एक डंडे से उसके server वार करती है वो बेहोश हो गया जुलिया जब free हुए तो वो directly डेविड को ढूंती हुए टेसा के पास आती है टेसा उपर की कमरे में थे तो डेविड को नीचे पढ़ा हुआ जुलिया नोटिस कर दिया वो पुलिस को कौन लगा रही थी तब ली टेसा फोन का connection काट देती है वो जुलिया से कहती है कि यह मेरा घर है मेरी life है तुमने यह सब कुछ मुझसे चीन लिया टेसा जुलिया को मारने लग जाती है कहती है तुमारे एक सस्बन ने तुमें इतना hurt किया था पर फिर भी तुमने उसे जाने दिया तुम बहुती weak हो जुलिया अब इस पर बहुती जादा चीड़ गई कहती है मैं weak थी अब मैं नहीं रहूंगी वो जुलिया से लड़ने लग जाती है उसके हाथ में चाको आ गया था टेसा वो कहती है जल्दी से तुम यहाँ से चली जाओ टेसा ने फिर realize किया कि वो क्या बन चुकी है उसने जो भी किया उसे बहुत गलत लगता है जुलिया के हाथ में चाको था उसका हाथ पकड़कर वो खुट को ही इंजोर कर डाल दिया वो जुलिया से कहती है कि लिली को मेरे बारे में पता नहीं चलने देना वो मुझे अच्छे समझती थी तो मेरी अच्छी memories उसे याद दिलाना टेसा मरने वाली थी तो जुलिया उसे promise कर दिया इसके बाद टेसा की death हो गई डेविड को hospital में ले जाया गया जो भी सब incident हुआ ये सब police को बताया जाता है ये case फिर close हो जाती है डेविड जब ठीक होता है तो ये सब bad memories भुदाने के लिए एक नए शहर में shift हो चुके है लिली, डेविड और जुलिया इनके एक बहुती beautiful जी family बन जाती है ये सब बहुती खुश थे पर एक दिन टेसा की mother इन्हें visit करने के लिए आई टेसा के mother के लोग से पता चलता है कि अब वो जुलिया से बदला लेने वाली है इस cliffhanger के बावजुद मुझे movie complete लगती है इस movie में जुलिया के एकसस्बन ने उसे बहुत ही तकलीव दी थी उसे मारा करता था और जुलिया सेहन करती थी जब उसके एकसस्बन को उसने छोड़ दिया डेविड के साथ वो रहने लग गए तब टेसा उसकी life में आई जिस तरीके से जुलिया को उसका एकसस्बन मैनुपलेट करता था उसी तरीके से टेसा भी करने लग गए फाइनली जुलिया सब मैंटर्स अपने खुद के हाथ मिली थी है मुवी के लास में वो स्ट्रॉंक बन चुकी है अब उसे कोई भी प्रावलोम आए इसे वो डट कर सामना करेगी इसे एक नोट पर आज के वीडियो हम खतम करते है अब आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहे तो इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिवेशन आइकोन दवाने में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवीज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है